आपका हमारे चैनल पे स्वागत है और हम आपको बताएंगे अक्षय तृतीया मनाने की विधि कैसे मनाना चाहिए। बहुत सिंपल सा तरीका है। पहले तो मैं आपको बता दूं कि अक्षय तृतीया इस बार 2018 में 18 अप्रैल को है, 18 अप्रैल। तो इसे मनाने की जो विधि है वो हम आपको बता देते हैं। आप सुबह उठकर नित्य क्रिया से निवृत्त होकर तथा पवित्र जल से स्नान करके श्री विष्णु भगवान की विधि पूर्वक पूजा करनी चाहिए। पवित्र होकर मतलब आप, अगर आपके पास अवेलेबल है तो फिर आप गंगा जल, गोमूत्र वगैरह डाल दीजिए। होम, हवन, जप एवं दान करने के बाद पितृ तर्पण करना चाहिए। ऐसी पौराणिक मान्यता है कि इस दिन बिना पिंड दिए विधि पूर्वक ब्राह्मण भोजन के रूप में श्राद्ध कर्म करना चाहिए। यदि संभव न हो तो कम से कम तिल तर्पण अवश्य ही करना चाहिए। दान में कलश, पंखा, खड़ाऊ, सत्तू, ककड़ी, फल, शक्कर आदि दान भी करनी चाहिए। इस दिन छाता का दान अत्यंत शुभ होता है। स्त्रियों के लिए यह दिन अति महत्वपूर्ण होता है। चैत्र मास जो होते हैं, चैत्र मास में स्थापित चैत्र गौरी का इस दिन विसर्जन किया जाता है। इस कारण स्त्रियां इस दिन हल्दी कुमकुम वगैरह लगाती हैं। हल्दी कुमकुम एक रिवाज है जिसमें सुहागन स्त्रियां अपने घर में अन्य सुहागिनों को बुलाती हैं और उन्हें देवी का रूप मानकर उन्हें हल्दी कुमकुम लगाकर उसके बाद चरण स्पर्श करके उपहार देती है। तो ये हल्दी कुमकुम का मतलब रिवाज है। अभी पूर्वजों को गति के लिए तिल तर्पण का जो विधान है उसका मैं संक्षेप में आपको बता देता हूँ। पूर्वजों के गति हेतु तिल तर्पण का विधान अत्यंत ही प्राचीन काल से चला आ रहा है। तिल तर्पण में देवता और पूर्वजों को तिल तथा जल अर्पित करने का विधान है। जहां तिल सात्विकता का प्रतीक है, वहीं जल शुद्ध भाव का प्रतीक है। तिल तर्पण का अर्थ है देवता को तिल के रूप में कृतज्ञता तथा शरणागत भाव अर्पण करना। तिल तर्पण करते समय भाव रखना चाहिए कि ईश्वर के द्वारा ही सब कुछ मुझसे करवाया जा रहा है। अर्थात तिल तर्पण के समय साधक में मन, वचन और कर्म से किसी भी तरह अहंकार की भावना नहीं होनी चाहिए। तो धन्यवाद। आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।